Hello friends, welcome to my kitchen. आज हम pizza Hut style garlic bread बनाएँगे, वो भी दो तरीके से। कुछ हम अवन में बनाएँगे, कुछ हम गैस पे बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें गार्लिक बटर बनाना है। तो इसके लिए हम 10 से 12 गार्लिक की कलियाँ लेंगे और उसे हम किसी बेलन या किसी चम्मच की मदद से ऐसे क्रश कर देंगे। आप चाहे तो पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन क्रश करने से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हम एक तड़का पैन चढ़ाएंगे और इसमें हम दो बड़े चम्मच बटर डालेंगे। और फिर बटर मेल्ट होने के बाद हम इसमें जो हमने गार्लिक को जो क्रश किया था वो हम क्रश्ड गार्लिक डाल देंगे। और फिर हम इसे एक मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे। इससे जो गार्लिक का जो फ्लेवर है वो बटर में आ जाएगा और ये आपका गार्लिक बटर तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो ऐसे गार्लिक बटर बना के भी रख सकते हैं और फ्रिज में आप दो हफ्ते तक इसे यूज़ कर सकते हैं। ऐसे बीच-बीच में हम इसे थोड़ा चला देंगे ताकि गार्लिक जो है वो हमारे नीचे ना बैठ जाए। तो अब हमारा ये गार्लिक बटर रेडी हो गया है। मैंने गैस बंद कर दिया है। ब्रेड के लिए मैंने यहाँ पे ये घर पे बनी हुई ब्रेड ली है। आप चाहे तो बंस को हाफ में कट करके भी यूज़ कर सकते हैं। ये ब्रेड मैंने घर पे बनाया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। ये ब्रेड मैंने एक ग्लास में बनाया था, तो आप नीचे वीडियो लिंक में जाके आप चेक कर सकते हैं। तो अब हम इन स्लाइसेस को एक प्लेट में अरेंज कर लेंगे और फिर हम इसमें अपना जो गार्लिक बटर जो हमने बनाया था वो गार्लिक बटर हम इसके ऊपर लगाएंगे। आप ये गार्लिक बटर किसी भी ब्रश या चम्मच की मदद से भी लगा सकते हैं। तो हमने ये सारे ब्रेड में अपना ये बटर लगा लिया। गार्लिक के पीसेस मत भूलिएगा, नहीं तो ब्रेड में स्वाद नहीं आएगा। तो अब हम इसमें चीज़ लगाएंगे। मैं यहाँ पे दो तरह की चीज़ यूज़ कर रही हूँ। पहले मैं थोड़ा मोज़रेला लगाऊंगी और फिर उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा प्रोसेस चीज़ लगाऊंगी। आप चाहे तो सिर्फ मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस ऐसे ही हम इसमें लगा लेंगे। थोड़ा ज़्यादा ही चीज़ डालेंगे ताकि स्वाद अच्छा आए। तो अब मैं इसमें थोड़ा प्रोसेस चीज़ डाल रही हूँ। तो ये ऐसे हमने सारे में ऐसे प्रोसेस चीज़ भी लगा दिया। अब थोड़ा टॉपिंग के लिए मैं इसमें थोड़े से प्याज डालूंगी। ध्यान रखें हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि pizza हट वाले जो garlic bread होते हैं उसमें ज़्यादा टॉपिंग्स नहीं होती है, जस्ट गार्लिक बटर और चीज़ होता है। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से प्याज और थोड़ा कलर के लिए ग्रीन चिली यूज़ किया है। आप चाहे तो ग्रीन चिली हटा भी सकते हैं।
और फिर हम इसमें थोड़ा सा इटालियन सीजनिंग डाल देंगे। अगर आपके पास वो ऑरिगेनो के पैकेट्स होते हैं जो हमें होम डिलीवरी पे मिलते हैं, वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो बस अब ये हमारा रेडी हो गया है बेक करने के लिए। बेक करने के लिए अगर आप पैन पे बेक कर रहे हैं तो हम पहले पैन को प्री हीट के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पे एक पैन में नीचे स्टैंड डाल के उसको प्री हीट के लिए रख दिया। और अगर अवन में बना रहे हैं तो अवन को भी आप प्री हीट के लिए रख दें। और अब हम हमारे मोल्ड्स ग्रीस कर लेंगे। तो ऐसे हम एक केक टिन में हमारे ब्रेड स्लाइसेस लगा लेंगे। अगर आप केक टिन पे नहीं बेक करना चाहते हैं तो आप कोई भी स्टील के प्लेट में भी बेक कर सकते हैं। तो ऐसे हम इसमें लगा लेंगे और फिर अब हमारी दूसरी प्लेट में भी लगा लेंगे जो हम अवन में डालेंगे बेक करने के लिए। तो ये देखिए, मैंने लगा लिया ये स्लाइसेस अवन वाले प्लेट में भी। तो चलिए अब हम इसे बेक करने के लिए रख देंगे। सबसे पहले हम पैन में इसे बेक करने के लिए डाल देंगे। हमारा पैन प्री हीट हो गया है तो बहुत ध्यान से इसका ढक्कन खोल के हम इसमें डाल देंगे इसे पंद्रह मिनट के लिए ऑन मीडियम फ्लेम। और अवन में भी हम इसे प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री में 10 से 12 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देंगे। तो 15 मिनट के बाद अब हम हमारा पैन वाला garlic bread चेक कर लेंगे। तो ये देखिए 15 मिनट के बाद इसका चीज़ ऐसे मेल्ट हो गया है। तो बस ये रेडी है। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसे बिल्कुल गरम गरम सर्व कीजिए। तो है ना ये garlic bread बनाना बहुत इजी और वो भी घर के बने ब्रेड से मैंने बनाया है तो ये हेल्दी भी है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए इसका क्रस्ट भी कितना अच्छा आया है नीचे से, क्योंकि हमने पैन में बनाया है तो इसका क्रस्ट बहुत ही अच्छा है। और चीज़ भी हमारी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। ये देखिए बहुत चीज़ी है। तो चलिए हम हमारा अवन वाला भी चेक कर लेंगे। अवन वाला भी हमारा रेडी है दस मिनट के बाद। अवन वाले का कलर थोड़ा डार्क आता है क्योंकि इसमें हीट सब तरफ़ से मिलती है। तो ये भी रेडी है। टेस्ट में दोनों सेम ही लगेंगे आपको, जस्ट कलर का थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो हम इसे भी निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में और हम बिल्कुल गरम गरम इसे सर्व करेंगे। तो तो देखा आज आपने, हमने pizza Hut style garlic bread बनाया। तो अब अगर आपको pizza हट वाली garlic bread बहुत पसंद है लेकिन रोज़ रोज़ ऑर्डर नहीं कर सकते हैं तो ये बिल्कुल परफेक्ट है आपके लिए। एक बार आप ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए कितना चीज़ी है ये बिल्कुल। आप ये घर में बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आपको ये कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।